आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि हम एक गूगल फॉर्म कैसे भर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने गूगल फॉर्म के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपने इसको अलाउ करना है। तो इस तरह से आपके पास जो गूगल फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने अपनी ईमेल आईडी डालनी है। जैसे मान लीजिए मेरी ईमेल आईडी है A B C at the rate Gmail dot com. मेरा नाम है A B C. College roll number भरिए यहाँ पे, फिर यूनिवर्सिटी रोल नंबर भरना है आपने, फिर पेपर कोड, जो भी आपका पेपर कोड होगा, जैसे कि हिस्ट्री का एग्ज़ाम है तो उसके ऊपर एक एग्ज़ाम कोड होगा, जैसे 1800, 1500 जो भी है वो आप यहाँ लिखेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपने अपनी जो फाइल की पीडीएफ बनाई है वो आप अटैच करेंगे। जैसे ही आप ऐड फाइल के ऊपर क्लिक करते हैं तो with in one to two minute जो है आपके पास ये ओपन होगा इस तरह से। तो आपको ये कहेगा कि अपने मोबाइल से एक फ़ाइल सेलेक्ट कीजिए या लैपटॉप से कीजिए। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके लैपटॉप के अंदर या आपके मोबाइल के अंदर जहाँ पे भी आपकी फ़ाइल है, जैसे मान लीजिए कैम स्कैनर के अंदर मेरी कोई फ़ाइल है तो आपने उसको आपने अटैच कर देना है। तो आपको ये आपकी फ़ाइल यहाँ पे शो कर देगा। आपने अपनी फ़ाइल को जो नाम है अपना यूनिवर्सिटी रोल नंबर ही देना है और उसके बाद आपने क्लिक करना है अपलोड फाइल। इसमें आपका एक से आधा मिनट लगेगा। अपने आप ये आपको पूरा का पूरा नीली लाइन हो जाएगी कंप्लीट। कंप्लीट होने के बाद आपको ये शो कर देगा कि आपकी फ़ाइल सबमिट हो चुकी है यहाँ पे। फिर आपने लास्ट में जो है सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। अभी ये फ़ाइल प्रोसेस में है, जैसे ही ये अपलोड हो जाएगी, अपलोडिंग जो है वो चल रही है। अपलोडिंग कई बार डिपेंड करता है आपके इंटरनेट की स्पीड के ऊपर। इंटरनेट की स्पीड के अकॉर्डिंगली आपके पास जो है आपने इस फाइल को फिल करना है। तो यहाँ पे मेरी जो answersheet है वो अटैच हो गई है। तो आपने ध्यान रखना है, आपने अपना रोल नंबर और उसके ब्रैकेट में अगर आप लिखना चाहें तो एग्ज़ाम लिख सकते हैं, जैसे हिस्ट्री का है, हिंदी का है। उसके बाद आपने सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके पास एक मैसेज आ जाएगा, your response has been recorded. धन्यवाद। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि किस तरह से हम जो है एक गूगल फॉर्म के अंदर अपनी answersheet अटैच करके कॉलेज को भेज सकते हैं। Thank you very much.